हे गाइस, तो recently Samsung Galaxy S21 FE users के लिए One UI 6.1 का अपडेट रिलीज हुआ है, बट इस अपडेट के अंदर हमें कोई भी AI features देखने को नहीं मिलता है। बट इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरह से आप Generative AI फीचर का इस्तेमाल कर सकते हो। प्रोसेस थोड़ा सा लेंदी है, बट I am sure अगर आप इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखोगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इसके लिए हमें सबसे पहले जाना होगा प्ले स्टोर में एंड यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, शॉर्टकट मेकर। ये तीन एमबी के आसपास इस एप्लीकेशन का साइज है। इस एप्लीकेशन को आपको सबसे पहले डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर लेना है। नेक्स्ट आपको होम स्क्रीन के ऊपर जाना है एंड यहाँ पे टैप एंड होल्ड करने के बाद विजेट सेक्शन के अंदर जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है एंड फाइंड करना है शॉर्टकट मेकर। ये रहा, इस एरो वाले आइकन के ऊपर क्लिक करना है, देन शॉर्टकट स्टैंडर्ड करके जो ये ऑप्शन है इसके ऊपर टैप करना है, देन ऐड। अगर आपको यहाँ पे ये पॉपअप देखने को मिलता है then got it and activities के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको सर्च करना है वॉलपेपर एंड आपको फाइंड करना है वॉलपेपर एंड स्टाइल। ये रहा, इस एरो वाले आइकन के ऊपर टैप करना है एंड देन आपको यहाँ पे फाइंड करना है U I dot gen wallpaper activity. यहाँ पे आप देख सकते हो एकदम लास्ट में ये चीज मेंशन है एंड यहाँ पर वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर काफी सारी चीजें हैं, बट आपको यही चीज फाइंड करना है U I dot gen wallpaper activity. इसके ऊपर आपको सिंपली टैप करना है, देन क्रिएट शॉर्टकट के ऊपर टैप कर देना है। नाउ यहाँ पे एक शॉर्टकट ऐड हो चुका है। अगर आप इसे टैप करोगे तो Generative Wallpapers आपको यहाँ पे दिखाई देगा, बट ये एक्टिवेट नहीं होगा, इसे भी एक्टिवेट करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा एंड इस एप्लीकेशन का लिंक आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा एंड इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक आप जाके ज्वाइन कर लेना एंड इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। नाउ डाउनलोड होने के बाद इसे टैप करना है एंड आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इनकेस अगर आपकी फ़ोन में ये एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं हो रहा है, दैट मीन्स कि आपकी फ़ोन में ऑटो ब्लॉकर एनेबल है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले तो ऑटो ब्लॉकर को डिसेबल करना है। इसके लिए आपको आपकी फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है, then security and privacy and scroll down करने के बाद ऑटो ब्लॉकर देखने को मिलेगा। इसे टैप करने के बाद आपको कुछ टाइम के लिए इस ऑटो ब्लॉकर को ऑफ करके एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। नाउ जैसे ही आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाता है, डन के ऊपर आपको क्लिक करना है एंड सारे रिसेंट एप्लीकेशन आपको क्लोज कर देना है। देन वापस से आपने जो शॉर्टकट ऐड किया हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। नाउ यहाँ पे देख सकते हो वॉलपेपर सेक्शन एक्टिवेट हो चुका है एंड यहाँ पे आपको काफी सारे AI जनरेटेड वॉलपेपर्स देखने को मिलता है। अगर आप चाहो तो इनमें से कोई भी वॉलपेपर को आप चूज कर सकते हो, अदरवाइज आप खुद से प्रॉम्प्ट दे के भी कोई भी वॉलपेपर जनरेट कर पाओगे। और खुद से वॉलपेपर जनरेट करने के लिए सिंपली आपको इस जनरेट के ऊपर टैप करना है, देन आपका जो Samsung अकाउंट है इसके ऊपर चूज करना है एंड खुद से प्रॉम्प्ट देने के लिए इस प्रॉम्प्ट के ऊपर आपको टैप करना है। यहाँ पे काफी सारे आपको ऑप्शंस मिलेगा, बट फुल्ली तरीके से आप अपने हिसाब से प्रॉम्प्ट देके जनरेट नहीं कर सकते हो। यहाँ पर ही आपको कुछ प्रॉम्प्ट मिलेगा, कुछ ऑप्शंस मिलेगा, जिनमें से ही आपको चूज करना है, सिलेक्ट करना है।
सपोज मैं यहाँ पर इसे देता हूँ एंड जनरेट के ऊपर टैप करता हूँ एंड यहाँ पे कुछ समय लगेगा वॉलपेपर जनरेट होने में। एंड फाइनली वॉलपेपर जनरेट हो चुका है। अभी आपको सेट के ऊपर टैप करना है। आप कहाँ पे रखना चाहते हो, लॉक स्क्रीन, होम स्क्रीन, मैं फिलहाल दोनों में ही रखना चाहता हूँ। फिर नेक्स्ट एंड डन। नाउ अब देख सकते हो कि एआई जनरेटेड वॉलपेपर मेरे फोन के अंदर आ चुका है, होम स्क्रीन के अंदर भी एंड लॉक स्क्रीन के अंदर भी। तो इस तरह से आप एआई जनरेटेड वॉलपेपर अपने Samsung Galaxy S21 FE के अंदर एनेबल कर पाओगे। सो गाइज आई होप आपको ये trick पसंद आया होगा। इसी बात पे वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। अगर इसके रिगार्डिंग आपके मन में और कोई भी डाउट्स है, क्वेरीज है तो नीचे मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए i digital touch को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.